Welcome friends, इस वीडियो में बिहार एनफोर्समेंट का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जिसका एग्ज़ाम छः बारह दो हज़ार बीस को हुआ है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है डी टू ओ का अधिकतम उपयोग होता है, तो परमाणु भट्टी में इसका अधिकतम उपयोग होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेंडल मेंडल ने मटर पर किए अपने प्रयोगों के लिए कौन से लक्षण का चयन नहीं किया है? तो आपको याद रखना है फूल की आकृति का चयन नहीं किया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो तीन है ए बी सी, ये तीनों आपके सही ऑप्शन था। नेक्स्ट है, बुश वर्ल्ड घास स्थल पाए जाते हैं, तो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो दक्षिण अफ्रीका में, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऑनलाइन पोर्टल इंश्योर को लॉन्च किया गया, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो आपको याद रखना है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकीय तंत्र के दो घटक होते हैं जो हैं, जो कौन है? जीव एवं अजीव, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय ने I double A F के अवार्ड जीता है? तो किस भारतीय ने I double A F का अवार्ड जीता है? तो पीटी उषा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत से नहीं है? तो आपको याद रखना है ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम भारत से नहीं है। ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज, इन तीनों नदियों का उद्गम भारत से नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था संविधानेतर है, मतलब संविधान से अलग है? तो आपको याद रखना है नीति आयोग, ठीक है, ये संवैधानिक बॉडी नहीं है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो अठारह सौ तिरपन में, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी के काल में। नेक्स्ट है, सौर मंडल में क्षुद्र ग्रह वेल्ट निम्न में से किन दो ग्रहों के बीच स्थित है? तो मंगल और बृहस्पति के, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव नहीं है? तो आपको याद रखना है सल्फर डाइऑक्साइड, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान में टोटल बारह अनुसूचियां हैं। कितनी अनुसूचियां हैं? बारह। पहले आठ था, उसके बाद चार जोड़ा गया, ठीक है। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रियता की खोज निम्न में से किसके द्वारा की गई है? तो बैक्यूरेल के द्वारा, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश की फुडुंगटो नदी पर विद्युत जल परियोजना है, कौन है? तो आपको याद रखना है दिच्छी, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आईटीबीपी ने अपने पेंगोंग बेस से किस राज्य में एक साइकिल अभियान शुरू किया था? तो आपको याद रखना है सिक्किम से किया था, ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बुक है a century is not enough, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो शायद किसका बायोग्राफी है? तो सौरव गांगुली का, सौरव गांगुली का। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये साइंस का क्वेश्चन है, ये ढंग से दिख नहीं रहा है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की प्रथम परमाणु पनडुब्बी है? तो भारत की जो प्रथम परमाणु पनडुब्बी है I N S Arihant है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से भारत के किस राज्य में द्विसदनीय व्यवस्था है? तो आपको याद रखना है बिहार में है। आपको कमेंट करके बताना है कि भारत में कितने राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है और कौन-कौन राज्य में है, ठीक है। नेक्स्ट, समान ताप पतन दर 1000 मीटर पर कितना होता है? तो आपको याद रखना है 6.5 डिग्री सेल्सियस, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की गई थी, तो कब की गई थी? तो अगस्त 1932 में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी इजराइल की मुद्रा है? तो सेकेल जो है इजराइल की मुद्रा है। नेक्स्ट है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन का नाम विख्यात है किस लिए? तो दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए, तो श्वेत क्रांति के लिए, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु, कौन सा जीवाणु जो है नाइट्रीकरण जो है ना, यहाँ पर लिखा है बी नाइट्रीकरण में सहायक होता है, तो आपको याद रखना है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है? तो 21 जून को, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कपड़े धोने के साबुन में फिलर के रूप में काम नहीं आता है, तो आपको याद रखना है ग्लिसरॉल, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मांग में परिवर्तन के निम्नलिखित कौन-कौन से कारक जिम्मेदार हैं? तो इसमें सारे कारक जो जिम्मेदार हैं, उपभोक्ता की आय में परिवर्तन, संबंधित वस्तुओं की कीमतों में परिवर्तन, जनसंख्या में वृद्धि। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा रोग दूषित जल के द्वारा संचरित नहीं होता है? तो निमोनिया, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये मैथ का सवाल है, इसे आप लोग बना लीजिएगा, इजी क्वेश्चन है।
नेक्स्ट है, शुष्क बर्फ है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। जो शुष्क बर्फ होता है वह क्या होता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। नेक्स्ट में से कौन डॉक्टर कलाम स्मृति अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार 2019 के विजेता हैं? तो शेख हसीना, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन इंद्रधनुष का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो आपको याद रखना है जो मिशन इंद्रधनुष है ये स्वास्थ्य से संबंधित है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगरा शहर का संस्थापक कौन था? तो सिकंदर लोदी, ये सही है। और नेक्स्ट है कि महिला यात्रियों को उनकी ट्रेन यात्रा के दौरान सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक नई पहल भारतीय रेलवे के द्वारा किया गया है। इसमें रेलवे सुरक्षा बल इसमें शुरू किया है। तो ये कौन सा है? तो आपको याद रखना है मेरी सहेली। कौन है? मेरी सहेली। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इटाइपू बांध जो दुनिया के सबसे बड़ा बांधों में से एक है वह किस नदी पर स्थित है? तो आपको याद रखना है पराना नदी पर। कौन सी नदी पर? पराना नदी पर। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 2020 का सर्वश्रेष्ठ पिक्चर का ऑस्कर पुरस्कार किसे दिया गया है? तो पैरासाइट को। किसे दिया गया है? पैरासाइट को। नेक्स्ट है मैथ है, इसे देख लीजिएगा। और इस साइड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है कि अच्छा ये मैसूर युद्ध है, ये किस मैसूर युद्ध में जो है टीपू सुल्तान मारा गया था? तो आपको याद रखना है चौथा युद्ध में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1902 में पुलिस कमीशन किसकी अध्यक्षता में गठित की गई थी? तो सर एंड्रू फ्रेजर, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी कृति कबीर की बानी का संकलन करता है? तो बीजक करता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंपा निम्नलिखित में से किस महाजनपद की राजधानी है? तो अंग की राजधानी चंपा है। नेक्स्ट है, पहली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन किसने डिजाइन की? तो एम बी हनीफा ने। किसने की? एम बी हनीफा ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सेंटियागो राजधानी है, कहाँ की राजधानी सेंटियागो है? चिली की राजधानी सेंटियागो है। चिपको आंदोलन संबंधित है वृक्षों के जंगल में, कहने का मतलब है कि जो पेड़ हैं उन्हें काटने से रोकना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृक्षों के रोपण को जंगल में, ये गलत है, वृक्ष के जंगल में काटने से रोकना। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आपको याद रखना है जो गोदावरी है सही सुमेलित नहीं है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मूसी जो है आपकी ये कृष्णा की सहायक नदी है, ठीक है। नेक्स्ट, लाबेर कप संबंधित है, किससे संबंधित है? टेनिस से। नेक्स्ट, समकालीन विद्वानों ने भारत के विभाजन के समय हुई हत्याएं, आगजनी और लूटपाट के लिए किस शब्द का उल्लेख किया है? तो आपको याद रखना है जन नरसंहार, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सी computer generation parallel processing hardware पर आधारित है? तो पांचवी पीढ़ी का, ठीक है। नेक्स्ट, भारत द्वारा तैयार किया गया सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? तो आपको याद रखना है परम है। कौन है? परम है। ये मैथ का सवाल है, इसे आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थायमीन संबंधित है विटामिन बी वन से। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय प्रस्तावना में नहीं है? तो संघवाद जो है भारतीय प्रस्तावना में नहीं है। नेक्स्ट है, सेबेस्टियन बिट्टल निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है सेबेस्टियन जो बिट्टल हैं वो फार्मूला फर्स्ट रेसिंग से संबंधित हैं। से इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह किस स्थान पर था? तो आपको याद रखना है बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा साहित्य साहित्यकार रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित नहीं है? तो देवदास संबंधित नहीं है। नेक्स्ट, भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन है? तो राष्ट्रपति होते हैं। कौन होते हैं? राष्ट्रपति। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ज्वारीय ऊर्जा निम्न में से किन ऊर्जा के संसाधनों का प्रकार है? तो अजैव, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोएस चट्टान किस प्रकार की चट्टानों का उदाहरण है? तो परतदार चट्टानों की उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट, क्षारीय मृदा धातुओं में से कौन सा अधिकतम विद्युत कुछ होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके मैग्नीशियम, इसका राइट आंसर याद रखिएगा, मैग्नीशियम इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट, सत्रह सौ इक्यानवे में महिला एवं महिला नागरिक अधिकार घोषणा किस महिला ने तैयार किया है? तो ओलप दे गुंज ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये कितना नंबर क्वेश्चन है? ये क्वेश्चन है सत्तर, सत्तर का आपका सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे छोटी आर्द्रभूमि है? तो आपको याद रखना है रेणुका है। कौन है? रेणुका। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2019 बी डब्ल्यू एफ विश्व चैम्प विश्व बैडमिंटन प्रतियोगिता में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो पीवी सिंधु, भारत की है पीवी सिंधु। निम्नलिखित में से भारत के किस देश के साथ सबसे सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा जुड़ा हुआ है? तो आपको याद रखना है बांग्लादेश और दूसरा स्थान पर आपके चाइना है, ठीक है। नेक्स्ट, वियतनामी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1930 में किसने की है? तो हो ची मिन ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पादप में जाइलम उत्तरदायी है। तो जाइलम का काम क्या है? जल के वहन के लिए। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये तो देख चुके हैं हम लोग। अगला पेज देखिए। हाँ, अगला पेज है, निम्नलिखित में से क्या कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है? तो फसल का खेत, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वायु दाब को मापने वाला यंत्र कहलाता है, क्या कहलाता है? बैरोमीटर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव निम्न में से कौन सा है? तो गैंगेटिक डॉल्फिन है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्यावन का आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य में काली मिट्टी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो ऑप्शन के हिसाब से गुजरात हो जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, सत्यशोधक समाज को निम्नलिखित में से किसने लिखा है? तो आपको याद रखना है ज्योतिबा राव फुले ने, ठीक है, ज्योतिबा राव फुले ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ये क्या है? अच्छा, ये अवध का जो है, अवध जो राज है उसका संस्थापक कौन है? तो आपको याद रखना है शहादत खां है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा शामिल है? तो कितनी भाषा शामिल है? 22 भाषा। नेक्स्ट है आपको कि जो हड़प्पा है वहाँ पर कौन सा जो बंदरगाह है इम्पोर्टेंट है? तो आपको याद रखना है लोथल हड़प्पा में एक बंदरगाह है। तो जिसमें भी लोथल होगा उसे आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, इसका लोथल कर लीजिएगा क्योंकि इसमें दिख साफ नहीं रहा है। और उसके बाद है आपका बेरासी, यू आर एल का पूर्ण रूप क्या होता है? तो आपको याद रखना है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है, शतवर्षीय युद्ध दिया गया है और इसमें आपको याद रखना है कि ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में हुआ था। इसमें किसकी हार हुई थी? तो फ्रांस की इसमें हार हो गई थी, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों जोड़ा गया है तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1942 के तहत, ठीक है। नेक्स्ट है, एंटी टैंक मिसाइल कौन है? तो आपको याद रखना है नाग जो है एंटी टैंक मिसाइल है। नेक्स्ट है कि भारत में पैन कोड कुल अक्षरों या संख्याओं से बना होता है तो 10, ठीक है। पैन कार्ड में टोटल 10 होते हैं। आप लोग बताइए बताइएगा कि आधार कार्ड में जो है, आधार कार्ड में कितने अंक होते हैं। नेक्स्ट है कि अपाचे हेलीकॉप्टर निम्नलिखित में से किस देश से लिया गया है या किस देश से संबंधित है? तो आपको याद रखना है अपाचे हेलीकॉप्टर जो भारत अभी खरीदा है अमेरिका से, ठीक है। नेक्स्ट है, नागरिक ऑनलाइन रोजगार पंजीकरण करा सकते हैं तो ई मित्र के माध्यम से। नेक्स्ट है, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ किन दो बैंकों का जो है मर्जर हुआ है? तो बैंक ऑफ जो बड़ौदा है तो इसमें ध्यान रखिएगा विजया बैंक और देना बैंक, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अवंती की राजधानी थी, कहाँ थी? तो अवंती की राजधानी उज्जैन। नेक्स्ट, मैथ तीन चार को देख लीजिएगा आप लोग आपस में ही। निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी प्रशांत महासागर का ज्वालवृत्त के अंतर्गत आता है, वैसे रिंग ऑफ फायर के अंतर्गत आता है? तो आपको याद रखना है फ्यूजियामा। कौन आता है? फ्यूजियामा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका है, हाँ, निम्नलिखित में से किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 दिया गया है? तो रोहित शर्मा को दिया गया है। 2019 में दिया गया था दीपा मलिक और विराट कोहली को दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका है, निम्न में से कौन से पंचायती राज व्यवस्था के अंग है? पंचायती राज व्यवस्था का अंग है, यही होगा, हाँ अंग है, ठीक है। तो इसमें आपके ग्राम पंचायत है, ब्लॉक है और जिला परिषद है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूबा निम्नलिखित देशों में से किसकी राजधानी है? तो फिजी की राजधानी सूबा है। नेक्स्ट है, पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया आयोजन निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है? गोवा में किया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, के सिवन खाली स्थान के अध्यक्ष हैं, तो इसरो के के सिवन अध्यक्ष हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 21 का डी।
उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नौकरशाही की नहीं है? तो नौकरशाही की जो विशेषता नहीं है स्वैच्छिक सदस्यता, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है दीपक पुनिया का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो कुश्ती से है। दीपक पुनिया शायद ये आपकी हरियाणा की हैं। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस देश में है? तो स्विट्जरलैंड में। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड जेनेवा में। नेक्स्ट, पद्म विभूषण विजेता डॉक्टर भूपेन हजारिका का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो गायन से है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भूकंप प्रभावित क्षेत्र कौन-कौन इसमें है? तो हिमालय और कच्छ के क्षेत्र, ठीक है, ये दोनों क्षेत्र में भूकंप आ चुका है और बार-बार आते भी रहते हैं। आप लोगों को कच्छ का भूकंप याद होगा, बहुत भयानक भूकंप था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जब पानी जमता है तो इसका आयतन क्या होता है? इसका आयतन बढ़ जाता है। सुनते हैं ना कि ठंडी के दिनों में पाइप जो है फट जाती है। क्यों फट जाती है? क्योंकि उसका आयतन बढ़ जाता है, इसीलिए। लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो लोकसभा के सदस्यगण चुनते हैं, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो देख चुके हैं, a century is not enough, और इसमें कोई बचा हुआ है, बस इतना ही। आपके टोटल हम लोग 100 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, इसमें से हम लोग करीब 5 क्वेश्चन डिस्कस नहीं किए होंगे क्योंकि ये मैथ का था 5 क्वेश्चन, इसलिए हम लोग उसको डिस्कस नहीं किए हैं। लगभग हम लोग 95 क्वेश्चन आपके डिस्कस किए हैं। तो आप लोग अपना मिला मिला जो भी है।